हेलो और नहाद होकर मैं आ गई हूँ और पदा है आपनों को मेरी हो रही है तैयारी घर जाने की और मुझे करनी है पैकिंग बगएरा तो मैंने बैक बगएरा निकाल लिये हैं और यह देखो मैंने फ्रिज वगएरा भी साफ कर दिया क्योंकि घर जाने के पहले क्या होता है इसके साथ पार्स रख दिये हैं ताकि यह उसमें बद्भू अगरा नहाए और कल जाना है अचली हम लोगों को घर पर कल हां साम को निकलेंगे पता है पांच महीने बाद जा रहे हैं घर पर अभी पूरे पांच महीने हम लोगों को हो गया है कुहू थी अपने मंत की तीन महीने की थी कुहू जब हम लोग आ गये थे और आप हो गई है आठ महीने की पांच महीने हम लोगों को यहाँ पर हो गये है तो सोचे चलो दिवाली भी हो जाएगी और कुछ साधी बगेरा भी हैं घर पर तो बो भी हो जाएगी साथ ही साथ भ तुमेरा वहीं पर रहें घैना मेरी सारे थांगि नहीं बाइब रहे में और टेसं अब जोड़ा कर दो है और आशे को हुआ है और क्याना मेरी सारी पैकिंग डे गई है मुझे आज से करनी पड़ेगी क्या वह नखी मेरे तो कपड़े हैं नहीं में बहुत कम अपना सामाल ले जाओंगी क्योंकि मेरा काफी कुछ वहाँ पर भी रखा हुआ है काफी कुछ यहां पर है तो भूछ थोड़ा भूछ ले जाना पड़ेगा और इनको भी ऐसाी है यह तो यहां से असबीनेस वहां उसके लिए हो लेंकिन कुहु का कुछ भी नहीं है वहाँ पर क्योंकि कुह की सुष्ट सर्सWowинळS यही से आई आप लोगों के लग जाएगी बच्चों को क्या-क्या लिया जाता है और क्या-क्या ले शकते हैं तो APP ही हुआ तो पहले मैं पैक पैकिंग की बज़े से तो अभी मैं दिखाओं कि कुहू के लिए क्या क्या लाए हैं और तो फस्क तो है ये शर्डियों वाली जैकेट जो की कुहू के लिए मैं लेकर आई क्योंकि ये थोड़ा सा बड़ा है उसे लेकिन हाँ नेस्टियर भी चल जाएगा और इससे फोटा म ये कैप है उसकी तो ये जैकेट छोटी सी चूट सी है अपी अच्छी लग रही है तो इस सर्दियों के लिए उसे बड़ाएगी जैकेट है ये वाली है अच्छी मैंने पहले ये वाली लेती फर इसमें मुझे नहीं लग रहा है उसकी इतनी सर्दी बचेगी तो क्योंकि इसकी स्लीफ थोड़ी सी लूज है और थोड़ा सा यहां तक आती है यहां तक पूरा फूरी है और इसमें क्यूट सी कैप लगी बने हुई है और यह बहुत प्यारी लग रही है बट थोड़ा सा सर्दी के उससे ये थोड़ी फैशनेवल हो जाएगी आशादी उतना नहीं बचाएगी तो सेकंड जैकेट यह है तो यह दोनों जैकेट हो गई है और मैं इसलिए आप लोगों से सेर कर रहे हूं क्योंकि मेरे जो सब्सक्राइबर काफी मेरी एस के हैं जो कि जिसके बच्चे हैं इतना ही उमर के बच्चे हैं और होने वाले हैं तो मैंने सोचे चलो से लिए आप लोगों को भी आइडीया मिलता रहेगा कि कैसे क्या किया जाता है बच्चों के लिए क्या जाता है कि इसलिए मैं आपसे सेर करती रहती हूं काफी कुछ तो उसके बाद ये फुल ये उisman को आप टाइप का है गरम टॉप है तो ये जिए और तो ये इसके लि प्रेशान कर रही है ना ना बेटा उसको नहीं उठाते और उसके साथ मैंने सोचा एक जीन्स ले ले लें डैनिम क्योंकि इसके पास नहीं था और कभी कभी सिंगल टॉप काफी सारे हो जाते हैं उसके नीचे कुछ पहनाने के लिए नहीं होता है तो इसका कुछ फर्स्ट ज ना और तो यह जीन्स और टॉप हो गया नाइट बियर और यह उसके नाइट के लिए हो जाएगा पजामी और इनर पहना दो और उसके ऊपर थोड़ा पतले कप्रे पहना पतला नहीं है थोड़ा ठीक है वैट इतना मॉटन हीए कि सिंगल पहना और को शर्दी बचेगी तो यह हो जाएगा उसका नाइट वियर ऐसे ही दूसरा है जोटी मैं पहना चुकी हूँ उसको तो मैं यह लाई थी एक रहा यह यह क्यूट लग रहा है इसमें मॉच बना हुआ है तो यह और इसके साथ यह पजामी तो यह नॉर्मल इनर वगरा के उपर पहना दो तो यह अच यह लकार आरहे तो यह मॉट तो हुद आरे हैं और है यह मॉटा साह सिंगल पहना सकते हैं सो गरम है अपर और काफी मॉटा है और सॉप्ध बहुँच ज्यादा यह साधी अगर तो मैंने सूचा एकां पार्टी बियर ले ले लेडें तो यह रहा तो फोड़ा सा बढ़ा है यह रही इसकी शायट और इसकी के अंदर है इतना और यह देखो कुछ ऐसा लगरा है इसका लुक देख रहा है ना तो यह ऐसी लगए गी और यह है फुटू सा इश्कार प्जाब भी आगी इसके साथ और छूटू सा मासक आया है तो यह बहुत प्यारी ड्रेस लग रहे है थोड़ा कोश्ट्ली पड़ी है यह महला बच्चों की कपड़े काफ भी कोश्ट्ली आते हैं यह मुझे पड़ा 2000 संथिं की मुझे तो बहुत कोश्ट्री लगा बच्च क्या करें पसंद आ गया था तो मैंने सुचर ले लूँ और कुछ ना कुछ होना चाहिए फ्रॉक बगरा तो यह ले लेके बाद एक यह कैप बहुत गरम है अदर से देखो यह मैंने फर्स्ट काय से मंगवाए भी कैप यह कैप है और दूसरा यह है तो यह दो दोखे हो गए चर्दियों बाले इसकी जूतियां प्यारी से चर्टी चर्टी से यह उसी ड्रेस के लिए मैंने ली है मैंचिंग की में मिली थी बट मैंने ले ली बच्चों को फन ठीक है चल जाता और उसके बाद है यह सूच है एक पर यह सूच के बशक काफी सारे हो गया है कियाला को थो है तो हम नों आगा तक कपने मैं त luggage क nella सामन तो यहां कोई भी ड्रेन चल रही है यहां पर एक्छली क्याया कि वह चल रहा है आंग्रोलन पर बैट्ट धर्ण नहीं कि सान लो तो यहां से कोई भी ट्रेन नहीं चल रही है तो बड़ी परेशानी हो रही है चैसाथ 7-8 महीन हो गए जबसे लॉगण फर्स्ट लोगण डल वह उसी टाइम से पंजाब मेल लगी चल रही है तो हम लोगों को आने जाने में काफी प्रॉब्लम हो रही है बारना तो ऐसा था ना कि डायरेक्ट यहां से जहासी पंजाब से जहासी फारीत कोट से जहासी के लिए ट्रैन थी तो डायरेक्ट बैठो और जाओ अभी जब तक ट्रैन चल रही है तब तक काफी प्रॉब्लम आएगी इसलिए मैं बापस एक दो महिने दो तीन महिने बाद ही आओंगी जब ट्रैन चल जाएगी बस उसके बाद दिखाती हूं मैं अपने लिए लाए हूं पंजाबी जूतियां यहां बहुत सुदर सुदर मिलती है तो ए हूँ गशके बाद हिए थोड़ा सा हरे दो प्यारिल लग रही थी है पाकिस्तान में यह तो पंजाबी से पाकिस्तान होगी बगल में मेरे पाकिस्तान यहां से होगा 30 किलो सम्थिंग पाकिस्तान है थोड़ा साइब और पास में लगा हुआ है तो यह बोल रहे थे कि यह पाकिस्तानी जूदिया बट यह पहलने पर बहुत प्यारी लग रही है कैसी लग रही है आप लोग ज़ूर बताना और तो यह सारी है मेरी घर जाने की सौ सिंपल एक अपने लिए लाई हूँ शोयटर वो भी दिखा गे थी हो फिर ले आई है यह देखो बलेजर टाइब का लग रहा है लॉंग है काफी तो बश एक सिंपल सा स्वेटर है और अपने पैक्ट करने के लिए बैग लेकर आई हूं इसके बाद बस इतना ही मैं लेकर पाई हूं तो जो कि मैंने सेयर कर दिया है और अभी फैल गया है सारा कुछ तो मैंने लगे हा तो यहां पर पैकिंग भी किये लेती हूं दो से तीन बैगी होंगे तो तीरे तीरे हो पाएगा कल मुझे जाना है और आज थोड़ा सा सामाने खटा करके रख देंगे और फिर उसके बाद धीमे धीमे तो लगा ही रहेगा कुछ बूल जाते हैं क्योंकि जाओ तो काफी कुछ बूल जाते हैं तो मैंने सोचा एक दिन पहले से ही करने दो कुछ अभी हो जाएगा और फिर कुछ परिशान करने लगेगी तो नहीं कर पाते हैं तो अभी जैसे हो रहे हैं तो लगे हाथ में किये देते हूं क्योंकि वो अभी खेल रही है अपनी बॉकर से गूम रही है आस पाल देखो नहीं देख रही होगी तो अभी चलो आपसे मिलेंगे अब थोड़ी देड़ से कर लेते हैं ये पैकिंग उसके बाद आपसे बात करते हैं और यह मैंने अपना मेक अप भी रख लिया इसमें जो बड़े बड़े प्रोड़क्ट थे तो इस किट में मैंने सारे बड़े बन जाते हैं इसमें तो इसमें बड़े पैकेट्स रख लिये हैं और जो जो भी सामान है वो मैं रख लोंगी और यह जूतियां इसलिए रखी है क्योंकि न्यू है तो ऐसे ही मैंने रख दी यूज नहीं की हैं और इक और पाउजे जिसमें आर्टिफिशल सारे जोएल्री आर्टिफिशल जोएल्री मैंने रख दी है क्योंकि साधियां हैं तो काफी यूज हो जाएंगी अभी बढ़ना यह बहुत कम यूज करती हूं मैं और जो दूसरा पाउज में लिपिस्टिक बगेरा ये छोटे-छोटे सामान सारे रख दिये हैं जो उपर से रख दिये हैं कैसे लगे आप लोगों को मेरे और मेरे कुगों के कपते जरूर बताना तो यहीं करती हूं अगर पसंद आया हो तो लाइक कर देना और अगर अभी कि अधर कैसें चैनल को सबस्क्राइब नहीं कियों जरूरिश म्याक करते हैंider क्योंकि आशी वीडियो लाती जो कि आप लोगों को काफी अच्छी लगेंगी तो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अपने फ्रेंट के साथ सेर कर देना मिलते हैं आप से नेस्ट वीडियो में तब तक लिए बाइबाइब